हालो एब्रिवन कैसे हो आप लोग मैं अपनी यूट्यूब चैनल सुभं प्रॉपर्टी एडवेजर में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं आपके लिए एक नहीं वीडियो के साथ आया हूँ जिसमें मैं आपको आपको बताओंगा जो कि सेक्टर 114 में गुडगाओं में अब मैं आपको पहले एमार डिबलपर के बारे में बता देता हूँ एक मल्टी नेशनल रियल इस्टेट टेपलेमेंट कंपनी है जो की दिवई बेस कंपनी है इसके काफी देशो में बहुत सारे प्रोजेक्ट है जो कमर्शल, रेसिडेंशल काफी चीज़े है अगर मैं बात करो गुडगाओं की तो अभी इनके 49 प्लस प्रोजेक्ट चल ले है गुडगाओं में चुकि रेसिडेंशल, कमर्शल और अपना कमर्शल प्लॉट जो होते SEO जिनको हम बोलते हैं वो सारे चीज़े अब इनके चल रहे हैं जिसमें से इन्होंने 20 प्रोजेक्ट अपने अल्डेडी डिलिवर कर चुके हैं और बाकी के अपने कुछ दू लाउंच बहें कुछ अंडर कर्श्रक्शन है अब मैं सबसे पहले आपको इसकी लोकेशन के बारे में बता देता हूँ काँ पे प्रोजेक्ट है इसके नियर बाई में क्या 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 है क्या क्या आपको इसके वैनिफिड मिलेंगे यहां पे सबसे बड़ा वैने फिट जो इस प्रोजक्ट का है एक तो जिल्ली से 0 km की डिस्टेंस पर है जो कि अपना डेली और गुडगाओं के बॉर्डर पर है पहला यह सेक्टर पढ़ता है सेक्टर 114 गुडगाओं का इसके नियर भाई की बात करूं तो जो आई जीया यह आपका एरपोर्ट पटा है डेली में वह यहां से सिर्फ 20-25 मिनिट की डिस्टेंस पर है इसके नियर भाई की बात करूं तो जो अपना आई आई सीसी बन रहा है द्वारिका में यहां से 15-20 मिनिट की डिस्टेंस पर है और यहां पर Diplomatic Inclave है जो द्वारी कायम है, जितनी भी अभी चाने के पुरी में अपने MBC से हैं, वो सारी यहां पर कुछ टाइम बाद अपने सिप्टो होने वाले हैं, लग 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 आपका एक से डेट साल में सारी चीज़ें यहां पर सिप्टो हो जाएगी, अपना जो IIC मैंने अभी Convention Center बताया था, वो अपना रेडी हो जाएगा एक से डेट साल के अंदर, तो आप एमान के चले, एक से डेट साल के अंदर, यहां पर सारी चीज़ें आपके सरौंडिंग एरिया में रहेगी, फुटपॉल जब भी 50-60,000 लोगों का है, वो लग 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 आ आप इसे जो यह रोड देख रहे हैं, साज मिटर की रोड है, जो के अपने डेली और अभी गुडगाओं को कनेक्ट करता है, इस तरफ की बात करूं, यह अभी डेली के लिए सीधे जाओगे तो डेली के लिए आपको कनेक्ट हो जाएगा, कापा सेडा और निजबगड व अभी मैं इसके एंटी पा गया हूँ, जो कि अपने सीधे 24 मिटर रोड से इसके एंटी रहेगी, साइड में इसकी 60 मिटर के रोड है, इसके रोड है, इसके आपको अंदर लेके चलूँगा, इनका फेस और अरड इनोंने कम्पलीट कर दिया है, जो आपको वीडियो में द दे देंगे, मांके इनोंने पूरा काम इसमें खर दिया है, अब मैं आपको इनका फेस टू दिखा देता हूँ, जो इनोंने अभी लॉंच किया हूए, न्यू लॉंचिंग में है, इसमें भी आप देख सकते हैं, उन्होंने काम काफी तेजी से कर रहे हैं, और बड़ा इसमें जो इंबेंटी है, वो भी काफी तेजी से सोल्ड हो रही है, इसकी काफी डिमांड है, क्यूंकि गुर्डगाओन का पहला ही सेक्टर है, और पहला ही प्रोजेक्ट है, स्यो पूरसेक्ट तो काम काफी तेज़ से हो ज़िए रहा है अगर आपको इसमें और कोई जानकारी चाहिए इसके अगर आपको विजिट करनी है तो आप में नीचे दे गए नंबर पर कॉल कर सकते हो और पांकी के अगर कोई भी इंक्वारी हो तो आप मेरे को कॉल करके उसको पूछ सकते हो आप मेरे चैनल को लाइक करो, सियर करो, सस्क्राइब करो मैं ऐसे वीडियो लाता हूँ आपके लिए